नवस्कार साथियों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं मद्विदेश सामान ग्यान के बारे में अब बात करते हैं हम लोग साहितिकार के बारे में साहितिकार देखते हैं मद्विदेश के ठीक है महा कभी काली दास चंद गुप्त बिक्रमा देत के नावरतनों में से एफ तथा इने भारत का सेक्स फियर भी कहा जाता है रचनाओं की बात करें काली दास जी की तो कुल साथ रचनाएं उपलब देन की दो महा काप रगुबंस और कुमार संभव तीन नाटक की बात करें तो यह मालविक कागनी मित्व अभीज्यान सकुन्तलम और विक्रम बरसी है दो खंड काप हैं रितु संगार और मेगदूद मालविक कागनी मित्व इनकी पहली रचना है काली दास दारा रचित कुमार संभव संस्कित का महा काप है जिसमें सिप पारवती के बिवाय एवार कुमार कालती के जनम के साथ थी तारा कासुर वत की कथाभी बढ़न है इसमें काली दास का अभी ज्यान सकुन्तलम नाटक है इसमें हस्तनापुर्ग के राजा दुसेंद एवं महेरसी कर्णु की कर्ण्या सकुंतला की प्रेम कहानी का बटन है दूसरे हैं कभी वरत हरी वरत हरी वज्जैनी के राजा थे इनकी साधना इस्तली चोनार उत्तरफदेश बस्रमादी स्तल राजिस्थान की सरिस्का अलवर में है इनकी रचनाओ सत्कते इसमें नीती सतक सिंगाल सतक और वेराग सतक है अनकरंद की बात करें तो वाकपदी, वाकपदीव बिट्ती, भागवरती, महाभास तरफदी, महाभास दीविका, सब्त धातु समीक्छा, मिमानसा सूत बिट्ती, वेदान्त सूत बिट्ती, फ्रहंगले हैं हमारे भववूती यह पदमपूर की निवासी थे, इनकी रचना है मालती मादव, महावीर चरित्तम, उत्तर रामचरित, उत्तर रामचरित किसने लिखी, भवूती ने, संस्कित का विट्तम, दुखान ना टके, आगे बात करते हैं वाण बट्टी है वारे में, तो हरस्वर्धन निराज कभी थे, हरस्चरित, हरिश्चर्तम, कादमरी, मोकुट, तादी तक, यह सभी इनकी रचना हैं थे, दंडी, दसकुमार चरित थे इनकी रचना, भार्वी, केर्टा अर्जूनियम थे, इनकी रचना, फिर बात करते हैं, मद्यकाली, सहितकार के बारे में, आचार के सवदेव, इनकी रचना है, रशिक प्रिया, कभी प्रिया, दोन विज्ञान गीता, रतन वाउनी, जहांगीर रच्चन्दिका, नक्सिक्र बर्डन, राम अलंकरत मंजरी, राम चन्दिका, छन्दमाला, बीजर सींग, देव चरित, फिरें भूसर्ड अंगले हों, कभी हैं, मद्दकाली साहितकार, मद्देश के, तो भूसर्ड की रचना है, सिवराज भूसर्ड, सिवाबायोनी, छत्यसाल दसब, भूसर्ड उल्लास, फिदूसर्ड उल्लास, और भूसर्ड हजार, अंगले कभी हैं, कभी पदमाकर, तो इनकी रचना है, हिम्मत बहादर, विरुदाव अली, जग्मिनोद, पिरवोद पचासा, जैसिंग विरुदाव अली, हिताव पिदेश अली जाह, फिरकास गंगा लहरी, राग रसाइन पदमाकर, पिरताव विर्दाव अली, इनकी प पिर्मुक रचना है, अंगले हैं, विहारी, विहारी की विहारी सत्साई, बाबु, किष्ण, नंद, गुप्ता, तो इनकी है, रचना इसुरी की फागे, फंडित, गोरी, संकर, दुवेदी, तो इसुरी विकास इनकी है रचना, लोक सिंग नागर, इसुरी तो सत्साई है इनकी रचना द्रजेस रस राग रस साग नेड़ है इसकी रचना संथ सवरोगदास रस रतनागर है इनकी रचना रिवार राम बापू रतनपूर का इतियास है इनकी रचना आगे बात करते हैं लोग आधुनिक साहित कारव पंडित माखनलाल चतरवेदी तो इनका जनम हुए चार अप्रेल 1989 को बावई अब माखन नगर जिलाहों संगबाद के बावई गाओं में जनम हुए अणका पिरभा की संपादक ने करमबीर के भी संपादक थे तो इनकी दो रचना यहीं देख लोग पिरभा और करमबीर पिरभा काब कोन कोन से हेमकरीटनी हेम तरंगडी माता योग चरण मरण जुआर धीजुरी काजल आज रही और धुम बले फिर रहे हैं निवंद संग्राएं माखन जाल चतुरवेदी जी के साहित देवता अमीर इरादे गरीव इरादे पाओं पाओं नाटक में किष्ण रुजुन युद्ध फिसिद रहे अन्य रचनाओं की बात करने तो कला कानुबाद कहानी और कहावत सभी कहानियां समय के पाओं संस्मर्ण चिंतक की लाचारी भासाक संग्राएं आदी बिलावपुर जेल में लिखी गई पुस्प की अभिलासा इनकी पिसिद रहे हैं ठीक है ये थे पंडिक माखलल चतुरवेदी अंगल लिखें गजारनन माधाव मुक्ती बोध सेवपुर कला सब्सक्राइब बुद्ध में जनम मुगन का चायाववाद के उत्तरकाल्म से संबंधित श्री मुक्ती बोध तार सबतक के पित्धम कितेश्टित कभी हैं इनकी रचनाओं की बात करें तो चांद्का मुए टेड़ा किसकी रचना है गजारनन माधव मुक्ती बोध की है च इत्यास और संस्किति का माईनी एक पुनर विचार एवी गजानन माधव मुक्तिबोद की रचनाय थी आँगे बात करते हैं सुमध्रा सुबद्रा कुमारी चौहान सुबद्रा कुमारी चौहान इनका जनम हुआ सोले अगस्त 1904 में निहालपूर इलाबाद उत्तरपिदेश में जनम इनका खंडवा निवासी हैं काब संग्रा इनका मुकोल और तृधारा कहाणिया इनके विखरे मौति उनमादीनी सीधे साधे चित बाली कभिता की बात करें सुमध्रा कुमारी चौहान जी के सभा के खेल बिवेच नात्मक गल्प बिहार काब संग्रा की बात करें तो जलिया वाला बाग मैं सर्मा नवीन बाल किष्ण सर्मा नवीन तो इनका जनव गुगा है आठ देसंबर 1897 इस भी को मत्पदेश के साजापुर में जन्मे फिरभा और पिरताब का संपाधन किया इनोंने रचनाओं की बात करें तो और मिला महा कब प्रहड़ पर खंडका पता इनकी कभीता संग्रा करें कि बात करें तो कुम-कुम रस्मीरे का आप अलग क्वासी विनोवा इस्तवन हम विसवाई विसवाई जनम के विपलाव गायन अनल गायन इनके फिरमुक कभीता संग्राथी फिर पंडित हरी संकर परसाई तो इनका जनम हुआ है 22 अगस्त 1924 मत्पदेश के होसंगाव जिलि में जमानी गाउं वसूधा नामक साईत मासिक पढ़ती का ओ पहरी के सभपाधखें इनके उपन्ना से रानी नागपनी की कहानी और तटकी खोज इनकी उपन्नियासने कौनकों से रानी नांगपनी की कहानी और तट की खोज पंडित हरी संकर परशाई जी के आगे बात करते हैं इनके निबंद की पंडित हरी संकर परशाई जी के निबंद की बात करने तो तब की बात और थी भूत के पाउं पीछे बेईमानी की परत पक डंडियों का जमाना सदाचार का ताविज सिकायत मुझे भी है इन पंडित हरी संकर परसाई के निवंद संग्राय थे और पंडित हरी संकर परसाई जी के कहानी संग्राय की बात करें हैं तो हसते हैं रोते हैं जैसे उनके दिन फिरते हैं फिरें वेंग निवंद संग्राय की बात करें तो बैश्टाओं की फैसलन तिरची रहा है ठेट ठेट उर्ता हुआ अगरतंत बिकलांग सिध्धा का दौर इनकी निवंद संग रहे थे अब बात करते हैं हम लोग सरजोसी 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 का जनम मई 1931 को वो जयन में हुआ है सरजोसी की रचनाओं की बात करें तो परिक्मा फिर किसी बहान है जीप पर सवार इल्लिया राहे किनारे बैठे दूसरी सतय फिचले दनो यथा संभव सभी बैंग ने व जद्धा नाटक मैं मैं और केवल मैं पन्यास्तायन का तिलिस्म कहानी संग रहे था सरजोसी का ठीया फिर अंगले मुल्ला रमुजी तो 21 मई 1896 को वह बाल में पैदा हुए गुलावी उर्दो की सेली के जनमदाता थे इनकी पिरमुख के मुल्ला रमुजी की पिरमुख रचनाओ की बात करें तो इंद खावे गुलावी उर्दो मजमुआ गुलावी उर्दो, मीका लाद गुलावी उर्दो, ख्वातीन, अंगुरा, साधी, औरत जाद, लाठी और भैस, दीवाने मुल्ला, रमुजी, सिखा खाना, जिन्दिगी, मुल्ला रमुजी, गुलावी उर्दो, गुलावी साहरी इनकी प्रमुख रचनाय थी आंगे देखते हैं लो भावानी प्रिसाद मिस भावानी प्रिसाद मिस का जनम हुआ है 23 मार्च 1914 को होसंगाबाद जिले में इनकी रचनाय थे हैं घीत फरोस, चके थेदो, अंधेरी कविता हैं गांदी पच सब्ती, बुनी हुई रसी, दूसरा सब्तक, पाओं एवब पंग, कमल के पूल पहली इनकी प्रमुख रचनाय थी भावानी प्रिसाद मिस की बात करते हैं मध्विदेश के लोक साहितकार तुसंत सिंगाजी संत सिंगाजी की रचनाव की बात करें तो कबीर दास जी के संत सिंगाजी कबीर की भाती साखियां गाते थी निवाडी बोली में साधवार, वारैमासी, पंदरह थी थी दोसबोद, नरद, सरद, आदी, सिस, खेमदास में उनके जीपन पर फरचुरी की रचनागी थी फिर हैं अगले हैं जगनिक कलिंजा नरेश, फरिमल, देव के दरवारी जगनिक ना सरी कभी थे बलकि ये उद्ध्याव भी थे फरिमल, रासो, और आलाखंड लिखे रोने, जगनिक ने आलाखंड विस्की सबसे लंबी लोग गाता है आलाखंड किसने लिखा? जगनिक ने अगले हैं इसुरी जनम इनका संबत है 1831, मेड़की गाउं, मौरानी, पुरकी निकट, जहासी, जलाव, उत्तरफिदेश, बुंदेलखंड के जैदेव के नाम से फिसिद इसुरी, उनकी सबसे बड़ी दैन थी फाग का अविस्कार, इसुरी का इनकी बात करें रचनाओगी तो इसुरी की फागें, इसुरी विकास, किश्नानंद, गुप्ता, गुप्त का संकलंग, इसुरी सत्सई, गौरी संकर, दुवेदी का संकलंग, प्रेम का रजव, फेड़ता, इस्त्रोथ, फ्रें गाग, गाग, संबत 1753, कि लगवक कन्योज या निकट के गाओं में जन में गाग को कभी था, जियोतिस और नीती संबंदी अच्छा ग्यान था, गाग ने किरसी को सर्वोत्तम बेवसाय गुसित किया, इन्हें किरसी पंडित भी कहा जाता है, किने गाग को, याद रुखिए किरसी पंडित किसे कहा जाता है, गाग को तो चलिए, ये थी हमारे पिरमुक्र मद्विदिस के परीपेक्श में साहित का, टेल,